हम पढ़ने वाले हैं Abou Ben Adhem, written by Leigh Hunt, और ये थे English poet, essayist and writer. तो आज सिर्फ हम ये पोएम का डिस्कशन नहीं करेंगे, साथ ही साथ हम पढ़ेंगे इसकी स्टाइल क्या है, क्योंकि मेनली क्वेश्चन वहीं से आते हैं एग्जाम में, ठीक है। moral, moral बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर का, ठीक है। और जानेंगे abou Ben Adhem है कौन, ठीक है। तो abou Ben Adhem, इनका दूसरे दो नाम भी हैं, इब-, इब्राहिम बिन अधम और इब्राहिम बाल्खी। बाल्खी क्यों नाम है इनका लास्ट में? बाली, बाल्खी एक सिटी अफगानिस्तान की, अ, जिसे अभी तो बाल, बालक कहते हैं, मतलब आई नहीं लगता उसमें, ठीक है। तो एक्चुअल में हमें ये नहीं पता ये स्टोरी एकदम ट्रू है या नहीं, या फिर इस, अ, रियल स्टोरी में कुछ बदलाव कर दिए गए हों। मतलब ये स्टोरी ऐसी है जो बहुत समय से चलती आ रही थी और उस स्टोरी को पोयम का रूप दे दिया है ली हंट ने, ठीक है। हाँ, इनके बारे में बता देते हैं। ये, अ, एक्चुअल में एक किंग हुआ करते थे, मतलब ये प्रिंस थे जो कि किंग बनने जा रहे थे, लेकिन इन्होंने वो सब कुछ त्याग कर एक बहुत ही डिसिप्लिन्ड, अ, स्पिरिचुअल लाइफ की तरफ, अ, अ, अपने आप को चेंज कर लिया, ठीक है। और बहुत ही अच्छे इंसान थे, ये सूफी संत थे, बहुत मतलब, अ, जाने माने थे, ठीक है। और बस इन्हीं के बारे में एक इनकी लाइफ का जो, अ, एक कहानी है, लोग, अ, लोगों के बीच बहुत पॉपुलर थी, उसी को यहाँ पे, अ, शायद रिक्रिएट किया गया है। अ, भले ही ये अगर पूरी तरीके से सच भी ना हो ये पोयम, लेकिन इसका जो moral है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये पोयम, अ, सुपरनेचुरल पार्ट पे फोकस करती है काफी। एक एंजल आती है या आता है, कोई, अ, जेंडर नहीं बताया गया है, स्पेसिफाई नहीं किया गया है पोयम में पूरी जगह कहीं पर भी। तो, अ, वो abou Ben Adhem के रूम में आती है और वहां जो, अ, हमें बहुत बड़ी सीख, अ, वहां से मिलती है, ठीक है। अ, वो अब पूरी हम कहानी देखेंगे तो देखते हैं। Abou Ben Adhem may his tribe increase, ठीक है। abou Ben Adhem का नाम लिया गया और ब्रैकेट में लिया, लिखा गया, मतलब मेन जो पार्ट है, अ, लाइन का वहां पे ये इंक्लूड नहीं है। मे हिज ट्राइब इंक्रीज मतलब ये नहीं, ट्राइब मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ पीपल, जैसे जंगली लोगों का ग्रुप होता है, आदिवासी लोग होते हैं उनका ग्रुप होता है, वो ट्राइब होता है। बट यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं है कि इन abou Ben, Ben Adhem के बच्चे और उनके बच्चे से ऐसे उनकी पॉपुलेशन, उनका जो खानदान है वो बढ़े। ट्राइब का यहाँ इस बात से लेना देना है कि इनके जैसे अच्छे लोग दुनिया में और बढ़े, जो दूसरों के खातिर अपनी बहुत बड़े बड़े सेक्रीफाइस कर सकें, ठीक है, सेल्फलेस सर्विस कर सकें। जैसे कि ये किंग थे बट चाहते तो वो लाइफ बहुत आराम से जी सकते थे, बट उन्होंने वो सब त्याग दिया, ठीक है। तो उनके जैसे लोग बढ़े, ठीक है। अवोक वन नाइट, तो Abou Ben Adhem awoke one night from a deep dream of peace, वो जग गए, ठीक है, एक रात बहुत ही गहरी नींद से, और वो कैसे गहरी गहरे शांति भरे सपने से जग गए मतलब बहुत गहरी नींद में थे, ठीक है? And saw within the moonlight in his room और उनने क्या देखा? अपने रूम के अंदर मूनलाइट की प्रेजेंस देखी मतलब जैसे कि कोई बहुत मून की तरह जो मूनलाइट जैसे एकदम ब्राइट शाइन करती उस हिसाब से कुछ चीज़ उन्होंने देखी, ठीक है? एकदम से उनकी आँख खुली और किसकी वजह से खुली? उस चमक की वजह से, ठीक है? मेकिंग it rich तो ये मूनलाइट जो है, कमरे को बहुत रिच लुक दे रहा था, शाही लुक बहुत चमकदार लुक दे रहा था। And like a lily in bloom जब एक फ्लावर जैसे एक लिली खिल रहा है तो जब वो पूरी तरह से खिला नहीं होता है, बस खिल ही रहा होता है तो अंदर बहुत ही ब्राइट कलर होता है, ठीक है? और जब वो खिल जाता है, फिर कुछ दिनों बाद इवेंचुअली वो उसका कलर डार्क हो जाता है फेड हो जाता है और वो जो फ्लावर है वो नीचे गिर जाता है, ठीक है? तो अभी जैसे एक लिली ब्लूम में हो, उस तरीके के जो उनका रूम था, चमक रहा था, ठीक है? अब देखते हैं कि एक्चुअल में वहाँ क्या था। An angel writing in a book of gold एक एंजल क्या थी उस रूम में? आ, मैं इसको थी थी बोलूँगी वैसे तो कुछ भी स्पेसिफाइड नहीं है ठीक है? एक एंजल वहाँ पे थी जो कि एक गोल्डन बुक में कुछ लिख रही थी ठीक है? Exceeding peace had made Ben Adhem bold जो ये पीस है रूम का पीस बढ़ता ही जा रहा था उसकी प्रेजेंस की वजह से और उसी शांति में abou Ben Adhem को थोड़ी करेज मिल गया वो थोड़े और बोल्ड हो गए उनके अंदर थोड़ा करेज आ गया कि अब वो कुछ पूछ सके, ठीक है? उससे पहले हो सकता है वो एकदम से डर गए हो, जैसे उन्होंने देखा कि कुछ रूम में है, ठीक है? अब देखो, एक और चीज़ यहाँ पे मैं बता दूँ टी एच I दी मतलब होता है योर ये आपको पता होना चाहिए अगर आप Merchant of Venice पढ़ते हैं, ठीक है? पूरी एक्सप्लेनेशन की जो playlist है Merchant of Venice की, वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। दो दो का मतलब होता है टी एच ओ यू वो उसका मतलब होता है यू ठीक है, ये भी है, ये इधर वर्ड्स यूज़ हुए हैं, ठीक है तो दी और दो का मतलब पता हो जाना चाहिए योर और यू ठीक है। तो and to the presence in the room he said जो प्रेजेंस थी रूम में मतलब जो भी चीज़ थी प्रेजेंस मतलब मौजूदगी तो वो जो चीज़ थी वहाँ पे टू the presence क्योंकि ना वो इंसान है, ठीक है तो उसको क्या बोला जाए तो प्रेजेंस बोल दिया है। तो टू द प्रेजेंस जो रूम में थी, उससे abou Ben Adhem बोलते हैं what writest दो क्या लिख रही हो तुम? ठीक है, दो मतलब you. The vision raised its head जो विजन थी विजन मतलब कुछ दिख रहा था उन्हें जो विजन मतलब ये जो एंजल है उसको बोला जा रहा है तो उसने अपना सिर ऊपर किया raised its head and with a look made of all sweet accord और एक लुक मतलब एक ऐसे लुक के साथ वो कुछ बोली, ठीक है, अभी वो क्या बोल बोलती है वो बताया जाएगा, ठीक है। एक लुक जो कि पूरा स्वीट अकॉर्ड से भरा हुआ था which means sweet accord मतलब होता है गिविंग स्वीटनेस ठीक है?
एक ऐसा लुक जो स्वीटनेस से भरा हुआ था, बहुत काम था, ठीक है, उस एकदम वैसे अंदाज के साथ उसने आंसर किया, ठीक है, ये जो क्वेश्चन उसने पूछा कि तुम क्या लिख रही हो तो वो बोलती है the names of those who love the Lord उन लोगों के नाम लिख रही हूँ जो भगवान को प्यार करते हैं, ठीक है। एंड is mine one तो फिर अब अबू पूछते हैं कि मेरा क्या इनमें एक नाम है? मतलब इन नामों में से क्या मेरा भी एक नाम है? ने not so तो वो कहती है, ने, नहीं, ऐसे तो आपका नाम तो नहीं है। तो अब देखो रिप्लाइड दी एंजल एंजल ने ये रिप्लाई किया। तो abou Ben Adhem को लगा होगा कि इतने सालों से मैं लोगों की मदद कर रहा हूँ स्पिरिचुअल स्टडीज कर रहा हूँ, ठीक है? फिर भी मेरा नाम इस लिस्ट में नहीं है कि मैं मतलब क्या मैं भगवान से प्यार नहीं करता हूँ, ठीक है? तो अब देखो यहाँ पे क्या होता है। तो वो थोड़े से दुखी हो जाते हैं या फिर सोच में पड़ जाते हैं तो वो बोल आ, आ, बोलते हैं अबू स्पोक मोर लो थोड़ी लो वॉइस में बट चीयरली स्टिल लेकिन अभी भी खुशी के साथ थोड़े लो वॉइस में लेकिन खुशी के साथ बोलते हैं आई प्रे दी देन मतलब मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ देन मतलब तो फिर ठीक है तो फिर write me as one that loves his fellow man मेरा नाम ऐसे लोगों में शामिल करके लिख लीजिए जो अपने आसपास के फेलो मैन से प्यार करते हो। ऐसे लोग जो उनकी सेवा करते हो, ठीक है? उन, उस लिस्ट में तो एटलीस्ट मेरा नाम लिख दीजिए, ठीक है? The angel wrote and vanish तो एंजल ने नाम लिखा और वैनिश हो गए। वैनिश हो गए मतलब गायब हो गए वहाँ से, ठीक है? The next night it came again with a great wakening light तो नेक्स्ट नाइट वो फिर से आई और और चमक मतलब उतनी ही चमकती हुई लाइट के साथ आई। ठीक है, और वेकनिंग लाइट ऐसी लाइट जो दूसरों को जगा दे, एकदम चमकदार। तो abou Ben Adhem फिर से जग गए, ठीक है, जैसे वो आए। And showed the names whom love of God has had blessed और उसने अब की बार क्या किया? बुक दिखाई अपनी और बताया, उसमें किसके नाम लिखे हुए थे? उन लोगों को उन लोगों के नाम जिन पर भगवान की कृपा है, भगवान की ब्लेसिंग है गॉड हैड ब्लेस्ड जिन लोगों को भगवान ने ब्लेसिंग्स दी हैं। एंड लो एंड लो मतलब लो मतलब होता है कोई भी एक लो एक वर्ड है जो कि सरप्राइज़ या वंडर को एक्सप्रेस करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है? And lo Ben Adhem's name led all the rest और जो भी रेस्ट लोग थे, और भी लोग जो पूरी इसमें लिस्ट में नाम थे, ठीक है, उसमें सबसे ऊपर किसका नाम था? abou Ben Adhem का। तो आपको इससे कुछ moral मिला? मतलब इसका मतलब ये है कि भगवान को प्यार करने से जितना आपको ब्लेसिंग मिलती है भगवान की इन रिटर्न, उससे ज्यादा ब्लेसिंग आपको तब मिलती है जब आप अपने आसपास के लोगों को, जो उनकी केयर करते हो, ठीक है, उनके साथ प्यार से रहते हो। फॉर एग्जाम्पल, कुछ लोग होते हैं, अगर आप सिर्फ पूजा करते रहो दिन रात, ठीक है, लेकिन आपके यहाँ कोई मदद मांगने आता है और आप वो नहीं करते हो, तो आपको क्या लगता है आपको भगवान की ब्लेसिंग मिलेगी? आप भगवान सारे पूजा पाठ कर रहे हो, ठीक है, तो ऐसे लोगों को क्या कहा जाता है जो सिर्फ दिखावे के लिए या तो कर रहे होते हैं या तो उनको ट्रू नॉलेज नहीं होती, सिर्फ वो चाहते हैं कि हम भगवान की पूजा करते रहेंगे तो हमें ब्लेसिंग मिलेगी, बट ये नहीं तरीका है। उसके साथ साथ आप भगवान को कर, मतलब कर रहे हो उसकी इतनी इंपॉर्टेंस नहीं जितनी ये है कि आप अपने आसपास के लोगों को भी मतलब उतना प्यार करो जितना कि आप भगवान से करते हो, ठीक है, तो आपको ब्लेसिंग मिलती है, ठीक है। तो इस तरह से हमें ये समझ में आया कि जो लोग आ, सिर्फ दिखावा करते हैं, ठीक है, उनको कोई ब्लेसिंग्स नहीं मिलती हैं, ठीक है। अगर आपको सच में ब्लेसिंग चाहिए तो फिर आ, आपको दूसरों की भी केयर करनी चाहिए, ठीक है। तो यही इसका कंक्लूजन है। जो वर्कबुक है उसमें आप जरूर स्टाइल पढ़ा करिए, ठीक है, मैं तो उसका मतलब बता देती हूँ बस, ठीक है, वो वर्कबुक में भी दिया होता है और यहाँ मैं आप, आपकी बुक से ही समझा देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ली हंट ने राइमिंग स्कीम काफी यूज की है, जैसे कि may his tribe increase, deep dream of peace, increase of peace, ठीक है, राइमिंग हो रही है, and moonlight in his room, lily in bloom, ठीक है, राइमिंग। और यहाँ पे एलिट्रेशन भी काफी यूज किया गया। एलिट्रेशन मतलब कि वर्ड्स, एक से ज्यादा वर्ड्स जो आसपास हों एक ही लाइन में और उनका फर्स्ट जो लेटर है वो सेम हो, ठीक है, जैसे deep dream of peace, deep dream, ठीक है, डीप ड्रीम सॉरी, ठीक है, and whose the name of those who love the Lord, who love the Lord, love Lord, L L L. ये तो सिर्फ दो वर्ड्स हैं ऐसे, बहुत सारी पोएम में हम देखते हैं चार से पांच वर्ड एक ही लाइन में ऐसे होते हैं जिनकी स्टार्टिंग सेम लेटर से होती है, तो वो भी एलिटरेशन है, ठीक है। अगर क्लाइमेक्स की बात की जाए तो इसका क्लाइमेक्स इस तरीके से दिया गया है कि आपको मेनली ये दो पैराग्राफ्स में डिवाइडेड है, उसमें जो जो लास्ट में छोटा सा पार्ट है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो चेंज लाता है एकदम कहानी में, ठीक है। उससे पहले हमें लगता है कि जस्ट कहानी चल रही है नॉर्मल सी, लेकिन लास्ट में हमें समझ में आता है कि एक्चुअल में इसका क्या मीनिंग रहा, ठीक है। और उसमें भी देखो लास्ट लाइन की सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस है, तो इसका क्लाइमेक्स कुछ इस तरीके से डिफाइन किया गया है, ठीक है। और आपने देख लिया इसका moral क्या है, that's it, इससे ज्यादा इसमें कुछ नहीं है। यहाँ पे सुपर नेचुरल जो है थोड़ा पार्ट भी है, थोड़ा क्या काफी पार्ट सुपर नेचुरल है, ठीक है।
जो भी है इसका जो मीनिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। abou Ben Adhem की हमने सारी बात कर ली कि ये कहाँ रहते थे और कहाँ से ये स्टोरी किस जगह पे बेस्ड है, ठीक है, अगर ये रियल है पूरी तरीके से, ठीक है। So that's it. Yes, workbook आप रीड करते रहे, जो भी मैंने आपको मीनिंग बताए हैं कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स के वो आप मार्क कर लें, और इसके क्वेश्चन आंसर्स अगर आप कर लेते हैं तो do let me know, और आप मुझसे कोई भी डाउट पूछ सकते हैं। मैंने uh, कम टाइम में इस, इसे एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है, so if you like it you can let me know.